मेरे चैनल में स्वागत है फिटकु्ट डे चले इसका अगे है तो दूस्टों यह है छोंड दे का रास्ता और कि यह कॉन सा पाधा या कॉन सा बिब जाज मुझे देहीं मालन कोई बात नहीं चली आगे चलते है यहां का मेंटेनंस काफी अच्छा है इसलिए दोने तरफ हर्याली चाही हुई है और इदर कुछ लोग बैक साइड गाउं भी है इसलिए आना जाना लगे रहता है जैसा कि आगे आप देख सकता है और इस साइड डेम का हिस्सा है चलिए आपको डेम दिखाते हैं प्रफच्ट खूद्ट दोखने लोगे साइड जित्कुओंने बदेखाते हैं अवाहाँ पूद्ट अपको प्रफच्च झालिए खज़ प्लागे तर साइड प्लागे काइस्सां के बग्स्ताइड चाश्ट पर प्लागे साईड़ सोछ्टाश दो कि अ तो दोस्तों हम लोग डेम का हिस्सा पहुंच चुके हैं उस साइड हम लोग का डेम का हिस्सा और इस साइड है मैंटेनास हाउस से यहां पर यतने भी गाड से सब यहां रहते हैं रूकिये इसको आगे से दिखाते हैं तो दोस्तों हम लोग लोग पहुंच चुके हैं डेम का हिस्सा और चलिए आगे से चलते हैं और दोस्तों यह है मैंटेनास हाउस जहां पर जितने भी गार से सब यहां रहते हैं और यह जो रास्ता है यह बस्ती जाता है इस साइट से और अगर इस रूट में जाएगा तो आप आपको गुविनपूर मिलेगा हम लोग को इधर जाना है यहां पर मरमत का काम भी चल रहा है कि भी करो को यहां जाGU मिलेगा प्वागा है रहा है क्यात्स प्राइब जाइब देन खीानार बाल में जाइब जाया झीड़ें क्यात्स प्राइब प्राइब लूटे रचा फंप दित्स प्राइब झाल झाल और दोस्तों यहाँ पे कमल का फूल भी हुआ है वैसे फूल खिला नहीं है बस इसका यह है तो इस तरह से है हमारा हुटकू डेम जो काफी छोटा सा है लेकिन इसके बावजित भी काम हो जाता है चलिए आगे चलते हैं वहां साथ सफाई का काम चल रहा है तो दोस्तों इस तरह से है हम लोग फुटकू डेम में आए हुए हैं जो इसका नजारा इस तरह से है और मेरे पीछे कमल का फूल तो नहीं हुए पाधा बस है चलिए जहाँ साथ सफाई हुआ वहां चलते हैं तो दोस्तों यहां पर साप सफाय काम जोरो सोरो से चल रहा है और दोस्तों इस तरह से इस साइड डेम है और ये रास्ता बना हुए कुछ बच्चे उदर से आ भी रहे हैं और इस साइड काफी घना जंगल भी है और पहाड भी है हम लबाद में चलेंगे उदर तो दोस्तों यहाँ से जो सीधा रास्ता दिखाई दे रहा है वहाँ से ख्रush निकलने के लिए रास्ता हुआ करता था पर अब रास्ता को close कर दिया गया है और वहाँ पे boundary बना दिया गया है जिससे सिर्फ इस से gate के द्वारा ही घुशा जा सकता है और दूसरा रूट नहीं है इसका और दोस्तों यहां से इसका जल निकासी का बनाया गया है जो इस साइट से है और मेरे को नहीं लगता कि कभी यह भरा भी होगा क्योंकि आज तक इसके देखें नहीं है यहां पाने निकलते हुए क्या है कि टाटा मोटर्स करवा रहा है या फिर ऐसी सरकार तो साप सफाई टाटा मोटर्स की वर से तो दोस्तों यहां पर साप सफाई चल रहा है जो टाटा मोटर्स की ओर से कराया जा रहा है जैसा कि आप वहां देख सकते हैं और जैसा मैंने तभी बताया कि इसका फाटक भी है जो इस साइड है और मेरे को नहीं लगता यहां तक कभी पानी पहुँचा भी होगा आज तक क्योंकि आज तक देखें नहीं है अम लोड़ और आसमान तो काफी ब्लू दिख रहे हैं क्या बात है आज तो दोस्तों यह तरह से था आज का फुटकुडेम का ब्लॉब और आज का वीडियो यहीं समाप्स होता है अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें सब्स्क्राइब करें और जितना हो सकें अपने दोस्तों की साथ सेयर करें क्योंकि ऐसे वीडियो मिलते रहेंगे तो मिलते हैं नक्स वीडियो में नक्स टॉपिक के साथ